मुख्यमेंत्री योगी आदितनाथ ने बरेली में कहा कि समाजवादी पार्टी की सरकार के दोरान बरेली क्रफ्यू लगता था लेकिन अब करफ्यू लगाने वालों के घर में ही करफ्यू लगा दिया जायेगा आज करफ्यू यतरा को बदलकर हमने कामण wheat यत्रा कर दिया है सिम्योगी ने कहा कि 2017 से पहले का उत्तर प्रदेश आपके सामने था एक बार करफ्यू लगा हुआ था और और यहां के कारकरताओं ने मुझे कहा था की कर्फियू लगा कर हमारी प्रतारना हो रही है तो मैंने यहां आने का प्लान बनाया उस समय मैं मैं सांसत था लेकिन मुझे यहां नहीं आने दिया गया बीते साथ साल में मैंने तुन नहीं देखा कि यहां बरेली में कोई कर्फियू लगाया गया हो कर्फियू लगाने वालों के घर ही में ही कर्फियू लग जाएगा उन्होंने कहा कि अब कोई कर्फियू की बात नहीं करेगा यहीं नया उत्तरप्रदेश है बरेली, रामपूर, अलीगर, मुरादाबाद, मुझाफर नगर, सहारनपूर में महीनों कर्फियू लगा रहता था लेकिन अब कहीं कर्फियू नहीं होता अब कर्फियू को बदलकर हमने कावड यातरा कर दिया है, अब यहां सांदार कावड यातरा निकाली है, मुख्यमंत्री ने आजओध्या में राम मंदिर को लेकर कहा कि पूरी दुनिया में भी सनातनी हैं, वो गदगद हैं, उन्होंने कहा कि 22 जनौरी को राम मंदिर में चलता गया होगा उनके लिए एक आसाएक नया बिस्वास है करभ्यू करभ्यू करता है एक दोत्य करत्य करता है मैं संसत था और मुझे कार्ट कर्फू लगा करके हमारा ही प्रताड नहीं हो रहा है भीर कियि चया अठ्वी का कर्फू मोन में कर्फ्यू वनाद सब्सक्राइब कर्फ्यू लेकिन नाज कव्यू भी जगता हैं यहां खबरों का सिलसिला कभी नहीं थमता सिर्फ और सिर्फ बने रहे निउस नाइन भारत पर अब चाहूंगा इजाजर नमस्कार